हलो दोस्तो आज हम लोग पढ़ेंगे एज का पार्ट टू इसमें सभी प्रस्न बहुत महत्पूर्ण है तो आए देखते हैं कोहचन देख बुला क्या है पती पतनी और उनके बच्चे की आउसत आयू तीन बहुत्त पूरी कितना था सताइस यह क्या दिया है आउसत यानि या तीनो पती है वो पतनी है और उनका बच्चा है ओसत को मिला करके आउसत कितना है 17 लें कब का है, तीन बहुत पूर्व का, तो वई सकते हैं बतमान में कतना हो जाएगा तो तीन कैबाँ जूटेगा 27 पलस्तिन किज़ेगा तो कितना जागा 30 यानि कह सकते हैं पती पतनी और उनके बच्चे की और सथ आयू बरतमान में कितना हो जागा 30 तो बताएए योग कितना हो जागा तो वो हैस्वेंड है उसका वाइप है और बच्चा है तीनों का योग निकालिए तो क्या कहते हैं और जात में यानि बरतमान वाला वाला जात में संख्या से बुणा तो संख्या कहा एव दूग तीन जातिन कितनाा गया 90 बे, नब्ड आ गया, इसको माले समी करें एक, आगे बोला है, पत्नी एवां बच्चे की आउसत आयो, 5 वर्स पूर्वे, 20 वर्स थी, यानि, 5 साल पहले आउसत कितना हो जाएगा, तो का होगा, जूटे का, 20 पलस 5, यानि कितना हो जाएगा, 25, यानि काहेंगे, पत्नी और ब कित्मन निकल जगा और तो एवसत है वरतमाने 25 तो यो कितना तो दूब को संख्या दूसे पूना यह नहीं कितना जाएगा 50 यह समिकरन 2 बन गिया नहीं जो तुम्हिंतारण कि कौर दों को घटा ये ठीक है घटाने पर काहा जारा बंच्चा कर जाघा डाबलू डाबलावल गर जाघा तो बच एच हैका मन कितना जाएगा स्टार जाएगा 40 40 फेच क्या था तो हैस्ट के पती की वर्तमांED उम्र क्या है तो पति के वर्तमान हुशा है चालीस वर्स थाकिस ये ऐसी तो तुरा पट भुस东ों में ऩीट कर लिया तो एच बचा और नदे में से पचार जगा तक ना चालिस यानि हैस्वेंड का वर्तमान उम्र कितना निकल लिया चालिस वर्स तो कौनसा उप्शन जाएगा बी नुमर ऑप्शन जा रहा है बी आये दूसरा नमर कोचन बोला है समीर की आयू अपने पीता की आयू का एक बटा चार देखिए एक बटा चार में पकड़ है एक बटा चार में तो जिसके बारे में बोलेगा उभ्हिन का उपर वाला और जिससे तुम्हा करेगा उभ्हिन का नीचे वाला तो बोला है समीर की आयू यानि किसके बारे में बता रहा है समीर की आयू किससे तुम्हा ा पिता यानि फादर समीर और फादर का रैशियो काई एकटाचाब बोड़ा है अपने आयों को रहा है अपने बेहां की आयों का दो बट इन अब बोट-बोटो फिर पादव ऺटगार धी KPाड़ के समीर को इसमीर होगा अपने पीता-ग्ण. अच्छर होगा लेकिन अपने बहन का कितना दो बॉटा तीन यानि Sumir के बारे वो गऴाय है ऐभी तुमना किसे की है बहन से तो समीर होगा उपर में और बहन कहोगा है नीचे में बहन तो यहां पर समीर और उसका बहन कितना निकल गया है दो नुपाद तीन के रिशियो में तो करा है उस समीर उसके पीटा और बहन की आयू का नुपाद क्या होगा यानि समीर पीटा और बहन कायू दोनों मे तो दो से गुना कर लिए यह जगा दू अच्छा दूने आठ तो था यह समीर फादर और उसका बहन का रेषियो करता जाएगा तो समीर का दू फादर आठ और बहन करता तीन यह दो आठ तीन के रेषियो हो जाएगा नहीं कौन सो उप्शन जा रहा है डी नमर ऑप्शन डी जाएगा आए तिसरे नमर कोश्चन करा पांच वर्स बाद एक आयू बीकी आयू की दुगनी हो जाएगी देखें ए और बी में रिले समना यह तो पांच वर्स बाद पांच वर्स बाद क्या हो जाएगा एक की आयू जो है पांच वर्स बाद एक की आयू जो है बी से दुगना तो बी एक तो एक ना दुगना यानि दोन पाद एक के रिश्यू में अब आगे बोला है कि सी जिसकी आयू पाचीस वर्स है यानि सी जिसकी आयू पाचीस वर्स पाचीस वर्स करका होगा तो कुछ नहीं बोल रहा इसका मतलब वर्तमान का है यानि C का वर्तमान में केतना हो गया 25 वर्स लेकिन बोला है 5 साल बाद B की आयू की तिनमटा दू गुन हो जाएगी यानि C और B में अग्रिडेशन बनाए 5 साल बाद का 5 वर्स बाद का 5 वर्स बाद का इलेशन क्या बोल रहा है कि C का आई जो होगा वो B की आई का तिनमटा दू गुनी हो जाएगी कौन? C किसके तुलना में? B के तुलना में C उपर वाला ये तीन अब B करना नीचे वाला दू अज़ देखे, यहां भी 5 वर्स बाद है A और B में C और B में भी 5 वर्स बाद है तो A, B, C के रिलेशन आईए A, B, C का रिलेशन कब का? 5 वर्स बाद का 5 वर्स बाद का तो दोनों में common कौन है? तो B, B दोनों में common है तो B का रेशियो समान कीज़े तो B का रेशियो यहां दू है तो यहां भी समान करने के लिए का वाद दो से गुना यहां से कहते हैं कि 5 साल बाद केतना हो जाएगा पांच वर्स बाद केतना हो जाएगा उम्र तो कहा हो जाएगा 25 अपालस पांच तो कहेंगे कि C का 5 साल बाद 30 वर्स हो जाएगा लेकिन C का अनुपाद मैं 5 साल बाद केतना 3 तो तुल ना कीजिए अनुपाद 3 बड़ाबर 30 ते नोपात 1 वराबर केतना? 10 तो किसका पुछरा है? ए की वर्तमान उम्र तो पहरे निकानले ए का यहाँ से 5 वर्ष बाद केतना हो जाएगा तो 10 चको? 40 यानि ए का निकाल गिया 5 वर्ष बाद 40 वर्ष का तो तहीं ए वर्तमान में केतना हो जाएगा? ठीक है वर्तमान में तो क्या होगा पांच साल घट जागा यानि पांच सा वर्तमान से पांच साल बाद जाएंगे तो चलिस साल का तो वर्तमान में केतना तो पांच साल घट हेगा तो चलिस साल पाद जागा केतना पैंटिस वर्स अगर पुछेगा कि 20 का बरतमान में कतना तो कहेंगे अनुपात 1 ब zeigt 10 तो 2 बdt वर्ण साल बाद 20 वर्ण होगी तो अभी कितना हो जागा बरतमान में तर पंद्रा बर्स लेकिन हमको पुछा एका तो एका कितना गया था है तिस वर्स यानि option कौन जा रहा है बी नमर option बी आए चौथा नमर को हो चल बोला है किसी कच्छा में लड़कों की आउसत आयू उस कच्छा की लड़कियों की संख्या के तीगुनी है किसी कच्छा में लड़कों का आउसत आयू निकलेगा उन लड़कियों की संख्या के तीन गुना यान जितना लड़की है उसका तीन गुना कहें तो लड़कों का आउसत आयू निकलेगा लेकों तो लेकियों की संख्या का नुपाद चारुपाद तीन देखे जरे सिर्या है यह दोनों मिलाकर केतना जाए नुपाद में तुन ना किजिए नुपाद में साथ लेकिन संख्या में कतना 42 तो का सकते है नुपाद एक बरावर कतना 6 यानि छोचो को 24 चोविस उगर अब बॉय निकलता है तो छोटी अठारा को क्या निकलेगा गर्ल लेकिन चोविस अठारा जोड़े कतना एक ब्यालिस याहां से निकले है कुल संख्या विद्याठ्यों का ऑद दिस निकलता और रेस्चियों में 4 उतिन 7 तो एक बरावर चोविस और अठारा है यानि बॉय की संख्याच 24 और गर्ले की संख्याच 18 तो पुछा है लड़कों की कुल आई कितना लड़कों की कुल आई कितना हो जाएगा पहले निकले लड़कों का ओस्त क्या गूँ है लड़कियों की संख्या का तीन गुना तो लड़की कितना है अठारा गुना तीन किजेगा तो कितना निकलेगा चावगन तो चावगन क्या निकलता रहा है लड़कों का आउसत लड़कों का आउसत चावगन ठीक है लड़कों का आउसत कितना है चावगन लेकिन लड़क सब्सक्राइब लड़कों की और लड़कियों की संख्या का तीबुना जिसमें 42 को टोटल विड़ जाती है जो लड़का लड़की का रिशियो है सब्सक्राइब लड़कों की और लड़कों की और लड़कों की संख्या से गुना तो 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 लड़को पाचवा नमर कोचन पाचवा नमर है पाच वर्ष पहले जब पती और पत्नी का विवा हुआ था तो उसकी आउसत आयू तेस वर्ष थी तो था ये हैस्वेंड और वाइव का यूप कितना हो जाएगा कब वर्तमान में डारेक्ट निकालते हैं हम लोग वर्तमान में निकालि तो तेस पाच अठाइस साल हो गया वर्तमान में आउसत लेकर हमको योग निकालना है तो संख्या कह वह है दूगो तो दूसरे गुना याठाइस दूना 56 यानि यहां से निकल गया कि हैस्वेंड और वाइव का वर्तमान में कुल आयू कितना हो गया 56 अब बोला है पती पत इन वर्तमान ही करना है यह निकाले दूसर वाइप और एक बच्चा होगया तो उसका अवसत केतना है और में लाकां कितना है वाफ्टमान को संख्याइव तर्छैन्स से वुना तो विश्टी कि आई सॉाथ वर्ष संस्तितितर रांस तो का योग में से इस दोनों का योग घटा लेंगें निकलेगा बच्चा का वर्तमान उम्र कितना निकल गया चार वर्स आए चठा नमर कोचन है कमलर का विवा का च्छे वर्स पूर हुआ यानि बच्चा वर्तमान में जो कमला है उसका उम्र उससे च्छे साल पहले क्यों था कमला का साधी हुआ था आज उसकी आई उसके विवा के समय की आई तैक पाचब्टा चार गुना है यानि आज की आई यह नि बच्चा आज की आयू बने बर्तमान और साधी के समय क्या बोला है साधी के समय विवा के समय याने साधी के समय साधी के समय के आयू साधी के समय के आयू लेकिए कमला के बारे में सोची कमला का लिले से निकल रहा है कि इस बर्तमान में और सादी के समय के आयू तो बोला है आज उसकी आयू उसके विवा के समय की आयू का पाचवटाचार गुना है पाचवटाचार पकड़िए कमला के बारे में बता रहा है दो रिलिसन एक सादी के समय और एक वर्तमान तो बोलाए आज, आज मतलब क्या वर्तमान उसके विवा, तो आज के बारे में बोल रहा है यानि वर्तमान के बारे में बोल रहा है कि सितनल क्या विवा के समय से तो उपर वाला क्या जाएगा आज वाला ये निए वर्तमाण वाला और नीचे वाला शाधी किसमे वर्तमाण ने 5 तो शाधी किसमे के debt tax डेखे ये कामला करी का निकल ये deterioration वर्तमाण और साधी किसमे कायी हुँ तो वर्तमाण वहां पाँच है तो शाधी किसमे का रहा है थैं ये अंटर कितना हो गया। अनुपात एक का यानि का सकते हैं कि अनुपात एक में पहले साधी हुआ लेकिन साधी करें पहले का हुआ है छे वर्स पूर हुआ है तो का सकते हैं अनुपात एक का अंतर लेकिन वर्तमान और साधी के समय में अंतर यहां से वर्स में कितना है छे वर्स का अनुपात एक वर् कितना हो जाएगा 16 x 30 वर्स यानि काम 나 वर्तमान कितना हो गया 30 वर्स तो साधी के समय के समय 25 वर यहां से दी क्यूंब्य थ्रम खा साथी के समय 24 वर्स था व Uh U कि कितना हो गया 30 अने कह सके पूत्र का वर्तमान में, वर्तमान में कितना, तो करा है कमला के जो वर्तमान उम्र है, उसका एक बटा दस भाग होगा, यानि कमला का वर्तमान उम्र कितना, तीस, तीस का एक बटा दस निकालेगा, तो कितना जाएगा, तो तीन वर्स, कितना जाएगा, तीन वर्स, यानि वर्स बात कितना हो जाएगा तो बताएए पूत्र का बातमान में तीन है तो पांच साल बात कितना हो जाएगा तो पांच साल आउज उटेगा नहीं कितना हो जाएगा आठ वर्स का हो जाएगा यानि कामला के पूत्र जो है पांच वर्स बात कितना हो जाएगा आठ वर्स का उम्र से पांच साल बड़ा है और माता की वर्तमान आयू पूतरी की आयू की तिन गुनी है लेकिन बोल दिया है कि माता की जो वर्तमान आयोगा पूतरी की आयू का कितना तिन गुना अब पूतरी अगर 10 वर्स की है तो पूतरी का वर्तमान में कितना उम्र दिया है वर्तमान पुत्री का वर्तमान में दस साल का है, दस वर्स का, तई पुत्री दस वर्स की है वर्तमान में, तो माता की आई वर्तमान में केतना हो जाएगा, ठीक है, माता की आई वर्तमान में केतना हो जाएगा, तो बुला है, कि माता की वर्तमान आयो पुत्री के तिन गुनी, पुत्र 20 मात इम्र कितना दश गुणतती वह निए करना या निकाली पीटा का उप्रख वुर्तमौन उम्र कितना हो चले फूं किठेसा से पांच वर्ख बडा है बताइथ माता है तीस सल का उपांट सल बडा हो लेकिए तीस अपाच करीं तीस व सर्ट्ष जोल फा पी तीने है 35 वर्षिं कोहचर जार आ है पूत्री के जन्मे किसम्ध पीता की आई क्या था याइनि फादर के फादर की आई मतंद पूत्री वर्तमान में है 10 साल, तो पूत्री कब जन्म लिया 魔ळा यांसी यहां की पुछ रहा है, तो 10 वर्स पहले का पुछ रहा है, यानि 10 वर्स पहले डारेट रूप से नहीं पुछ करके का पुछ दिया, पूतरी के जन्म किसम है, जब पूतरी वर्तमान में 10 सल की है, इसका मतल़ हुआ, कि 10 सल पहले उसका क्या हुआ, जन्म हुआ है, यानि 10 वर्स पहले देखे आठावा नमर कोचन है इसको दो तरह से बना सकते हैं ठीक है और सबस्ट में इस तरह कोचन में बताएं जब एवरेज के पार्ट थ्री विडियो बनाए तो इस तरह से कोचन बताए थे कि एक लड़का का सम्मू होगा उसमें एक टीचर जुड जाता है यह आ जाता है तो टीचर का आयू कितना होगा या टीचर का वजन कितना होगा इस तरह से question तो याउसत में बताएं इस question को फिर से देख लिजे उम्रवाला में करा है एक कच्छा में तीस ललकों की आउसत आयू 10 वर्स है एक कच्छा में लड़का है इसमें और टीचर आ जाता है तो क्यों जाएगा तो आसत एक वर्ष बार जाएगा तो हम बताए थे कि average में परिवर्टर नहीं करता है कब जब जितना average था उतना ही कोई लेकर आता है या उतना ही लेकर कोई जाएगा यानी कहेंगा अगर टीचर तेस साल लेकर आवेगा तो अबर जाएगा कमसेकम average बनाने क क्यों रही रहा है तो सब क्वर्ष बिछ दा कर आएगा वर्षा ज्यादा लेकर आया है तो 130 गुल्णा एक जाएगा के लिए 30 गोप के लिए, देखें, 10 तो लाएगा, average बनाने के लिए, और 31 गोप के लिए, एकक जादा लेकाया, यानि, कितना total लेकाया, 10 अब 31 कितना लेगा। यहीक निकाल लगिया है, direct, यानि, बहुत असान है, यानि, teacher की IU कतना है यहां से, 41 वर्स यानि average बनाने के लिए 10 साल आग एकक साल सब के लिए लाया तो 30 वो और एकक खुद 31 वो तो 31 व्यक्ति के लिए एकक जागा लेका आया या इसी को दूसरा मेंठर से बना सकते हैं कि तो 30 लड़कों की आउसत आईउ 10 वर्स है यही क्या निकला है लड़कों की कुल आईउ अगे होगा एक 30 वो होगे होगा 31 पर एक 31 यहां भी आएगा तो यहां से बना लेजिए फर्स्ट मेथद या दूसरा मेथद दोनों को कोई वीज़ करके बना सकते हैं तो अप्सन जाएगा इसमें कौन सा D नमर ऑप्सन D नोमा नमर देखिए करा 12 खिलालियों वाले एक दल की आउसत आयू टेस वर्स है टिक है उसी तरह कोचन है अगर 12 खिलाली है तो इसका आउसत कता दिया टेस तो बताएए इसमें अगर कोई खिलाली सामिल होता है या परसि अगर इसमें कोच भी सामिल कर दिया जाए यानि एक व्यक्ति को और सामिल किया जा तो अगर आउसत बनाए रखना है तो कितना लेकाना चाहिए तो तेस लेकाना चाहिए यानि परसिच्छक की आयू भी सामिल जाते यानि परसिच्छक जो ट्रा है तो तो इसमें टेस वर् ऐस्त में भजता है यानि दो गोला गृधिक रेगा निगे आप गड़त करेगा जाब तोम भोडली तो इसंट और भी का सअथ चरुग प्रेथमर वाइग है। परसिच्छा की आयू आया है यहनी उन्चास वर्स तो उन्चास वर्स हो जागा यहां से आप्शन इसमें नहीं दिया है या इसको देखे ऐसे ही बना सकते हैं कि 12 खिलाडियों की दल का ओसत आयू तेस वर्स है तो बताएं यह कितना हो जाएगा तो 12 गुणा 10, 12 गुणा 10, अब पर से 6 गीशा मिलोगा तो कें निकले गां परसिच्छक की आयू निकले गाँ यहां से किये तो तेरा पर्चे 65 चो और तेरा दुनी 26 और चो चो च्ट्विस और चो प्यतना हो जाएगा 36 32 यानि 325 माइनस और बारत या 36 के चो में तीन बारत चोविस और तीन 27 दूसर चीएटर गटा ये तब 15 में 6 जाएगा 9 और यहां पर चार और दू-दू खतम यानि उन्चास नहीं, इसमें अंसर कोन जाएगा 39 और ओप्शन ऐ सही है नभी नसी और दी यानि ऑप्शन कौन कोन आएगा 44 गटार पर इससे चक्यायके चास बस टिक है तो याद रखेंगा इसका अंसर आएगा 49 और यह देसमा नमर को चन देखते हैं जासमा नमर में है कि एप परिश्य परके 6 सदस यानि कितना है टोटल 6 सदस निए 6 हो आदमी होगा उसका और सत आयू कतना है इस वर्ष यानि का सकते हैं छे आदमी का और सत आयू का या और तो गी सामिल किया जाता है तो आखिस पर तीसद की बी बीडी होती है बताएए 25 पर 30 बृद्धी करेगा तो कितना का बृद्धी करेगा यानि 20 का 25 पर 30 निकालेगा तो 25 बता 100 यानि कितना का 5 का बृद्धी यानि कहने का अथ हुआ कि अगर इसमें नौकर भी सामेर हो जाएगा तो आउसत में 5 का बृद्धी करेगा कि आउसत बनाए रखने के लिए नोकर को कम से कम कितना लेकराना होगा 20 यानि 20 लेकिन 5 जादा लाया है तो कितना के लिए जादा लाया होगा तो 6-10 आयोग अपने खुद यानि 6-7 यह 7 जादी के लिए 5 पर जादा लाएगा जादा लेगा तो 7-5 जोड़े 5-5 जोड़े 5-5 जोड़े 5-5 वर्स का आयोगा नोकर आया होगा तब आउसत में 5-5 का भी दिखिया या अंसर आएगा 5-5 वर्स यह यह इसी को बना सकते हैं इसे भी ठीक है थोड़ा साथ बढ़ाएंगे इसको लॉंग मेथट से देखें कहें छे सदस्यों की आउसत आयोग विस बर्स तो बताए यह कितना हो जाएगा तो चे गुना सम्खिया तो यह सदस्यों का कुल आयोग निकला उसमें एक 9-9 कर तो जोग कर तो किक्तना होगा सद कूश का गृद्धी यानि 2-3 वर्स पांच का भी दिखिया निकला यह पत्चीस पच्छतर माइनस अब विस गुना च्छे कर दो, एक सोक दीस यानि केतना जाओ पचपण वर्स फटबन वर्स तो चाहे तो इससे बना लिए रखने के लिए कम से कम 20 लेकर आएगा लेकिन 5 पर ज़्यादा लेकर आया तो कितना के लिए 7 वोग ज़्यादा लेकर आया तो सब्सक्राइब कर लिए तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो सेर कॉमेंट और लाइक जरू किजिएगा और अगर आप नए जोड़े हैं इस चैनल स तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजएगा ताकि आपको तेक नए वीडियो जल्दी से जल्दी पहुंच सके थैंक्यू धन्यवाद